कि हेलो मेरे से आपका साखते तू अज बिंख बोहत जाइने जारे हुरे हो बहुत ज्यादा टेश्टी मसालेदार चीजबा इंट बरगर फेंडे आपने लेकर आप को को लिता है करें आपको बहुत ज्यादा पसंद आप ले लीजिए अब हम क्या करेंगे चलते हम गैस की दरफ तो हम रखेंगे यापर गैस ओन करके एक पैन और मैं इसमें डार दे हुई यापर यह एक चमच ओयल आप कोई भी कुपिंग ओयल ले सकते हैं जो भी आप यूज करते हैं और को अच्छे से गरम कर लेते हैं और फारते हैं करते हैं किसे गरम हो चुका है तो मैंने आप ले लिए हैं 4-5 लेसं के कलिया जिनको इस तरह से बारीव चौप कर लिया है यह लिए पहुत अच्छा क्रीपत्त्त। यह डाल देंगे इनसे भी बहुत अच्छार ख्रेवर आता है करीपत्य हमारी हेल्थी के लिए बहुत ज़्याद अच्छे होते हैं तो आप इसको सब्जी बेगरा में जरूर यूज किया करें थोड़ी से मैंने अब पारी कटीवी सारी सब्जे ले ली हैं अब इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे प्याज प्याज को अच्छे से हम इसमें मेक्स कर लेते हैं प्याज को मैं बस हल्का सा सौटे करना है यानि की गोल्डर ब्राउन नहीं करना है विल्कुल सब्जी की तरह नहीं पकाटाना है सब्सक्राइब हिए सब्सक्राइब करएंगे कि तोAd ignetable, अभी अपर नहीं पकारेंगे अब क्या करेंगे वाकी के सब्सक्राइब हम डाल Ne 나가 आपर टमाटर, टमाटरों को मैंने एक दम बारीक चॉप किया है, सब्जियों को आप बारीक से बारीक काटें, जो भी सब्जियां आपके पास अविलवल हैं, वो आप डाल सकते हैं, इसमें, टमाटरों को भी अच्छे से हम इसमें मेक्स कर लेते हैं, आप अपने टेस्टी बाकी की चीज़ों मैंने अपर थोड़े से कौन लिए हैं फ्रोजन कौन ये मार्किट में वो ले ली है अगर आपके पास हैं तो डाल दीज़ें थोड़ी से ग्रीन वाली ली है अगर रेड सिम्ला मेच नहीं है तो आप इसको पूरी तरह से स्किप कर दीजिए कोई जरूरी नहीं है मेरे पास पड़ी हुई ती मैं डाल दी है आप इसमें सिर्फ ग्रीन कलरगी सिम्ला मेच का यूज भी कर सकते हैं अब हमें सारे सब्जियों को अच्छे से इसमें मिला देते हैं आप अपनी मन पसंद के इसमें थोड़ी सी केवेच डाल सकते हैं यानि की पत्तव भी डाल सकते हैं बीन्स डाल सकते हैं मटर डाल सकते हैं जो भी चीज़ आपके पास अवेलबल है वो आप इसमें डाल सकते है आदी चमच मैंने आपका काली मेच का पावडर डाल दिया है, आदि चमच मैंने आपड कुटी हुई लाल मेच यह वह एक चमच इसमें डाल देंगे नमक, नमक अपनी टेश्टी ओकॉरडिंग डाल ले है, अब हम सब्सक्राइब को और देते हैं, बहुत जादा मसाला का तो ये देखी अच्छे से इस तरह से स्टर्विंग को बना लिया है मैंने अब मैंने आपर ले ली है दो चमच टमेटो सॉस अगर आपके पास टमेटो सॉस नहीं है तो आप यहापर पिजा सॉस भी डाल सकते हैं अपनी मन पसंद की इसमें कोई भी सॉस आप इसमें एड कर स सकते हैं अगर आपको मायो नीच पसंद है तो जरूरी नहीं कि आप साप्टमेटो सॉस यह डाले मायो नीच भी डाली जा सकती है यह देखी सॉस को में अच्छे से मिक्स कर लिया है सॉस से बहुत अच्छा टेश्ट आता है और बहुत ही अच्छे से बाइंडिंग भी हमारा इस तरह से मसाला तयार हो चुका है अब मलीच को टेंगे ङान ऑवर दो बढ़ र करना है तो इस तरह से हम इन को बीच में से जाल का लिए हैं इस तरह से अपने से कौट माइश को जासा लिए z ना भी आक को जैसे हूं में से लूंट या तुको छुिम से पसंद हो तो इस तरह से दोनों बर्गर बन पर हम इस तरह से मसाला लगा देंगे फ्रेट बहुत ज्यादा टेस्टी बनता है आपको बताई नहीं सकती जब एक और बना के खाएंगे ना तो आपको खुद यकीन हो जाएगा अमें आप ले लिया है यह एक क्यूब्स प्रो पाई करेंगे इस तरह से ब्लेगे खाला चीज को धेस कर दिया उपर से लगा के ये देखिए पहुत ही ज़्यादा संदर लग रहा है देखने से आपको पता चल रहा हुए कि कितना ज्यादा अकदम चीज ही यम्मी लग रहा है अब हम क्या करेंगे अरा हम चलते हैं गया तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा जाएगा इसलिए वह आपर सेम यूज कर रहे हैं आप दूसरा पैन भी ले सकते हैं अब मैंने इसमें थोड़ा सा बटर डाल दिया है बटर की आप यहां पर घी भी डाल सकते हैं गी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इस तरह से हम इ बहुत लगता है तो इस तरह से एक शेक लिए हैं इसी तरह से हम दूसरा भी सेक लेते हैं एक दम गर्मा गर्म निकलता हुँ आप खाये तब यह से तो बहुत मज़ेता लगता है अंदर से एक दम चीजी मसाले दा वह ऊपर से थोड़ा बहुत क्रिस्पी साप बहुत ही अब हम गैस को आफ कर देंगे और इसको भी हम बार निकाल देते हैं तो यह लीजिए हमारा गर्मा गर्म नास्ता बनके तैयार हो चुका है तो आप यह और रेसिपी को जरूर टाई करगें आपके बच्चों को तो खासकर बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अगर आपको म अगरी रेसिपी अच्छी लगए तो रेसिपी को लाइक मुचे अल को सब्सक्राइब करें एंजियर करें फिर में लेंगे अगरी रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइबाइब